तो gaseous state में अगला जो टॉपिक है डिफ्यूजन के बाद बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको हम लोग कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में KTG और फुल फॉर्म है kinetic theory of gas. Kinetic theory of gas ना पढ़ना है फिजिक्स में भी, तो यहाँ पर पढ़ लोगे तो फिजिक्स वाला भी सारा न्यूमेरिकल आपसे सॉल्व हो जाएगा। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इससे क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। इस साल भी यानी कि 2020 में एडवांस का जो क्वेश्चन हुआ आया है उसमें भी इस थ्योरी से क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखो क्या कहता है kinetic theory of gas. पहली बात ये किसके लिए एप्लीकेबल है? आइडियल गैस के लिए। ये जो थ्योरी गैस की दी गई थी वो एप्लीकेबल था आइडियल गैस के लिए। क्या दूसरा गैस भी होता है? बिल्कुल होता है, रियल गैस। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे। तो क्या कहता है इस थ्योरी के अनुसार? पहला point, a gas consists of a large number of very small molecules. कोई भी एक गैस है तो उसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं और वो जो मॉलिक्यूल्स के जो पार्टिकल्स है, गैस के जो पार्टिकल्स है जिसको हम मॉलिक्यूल कह रहे हैं, उनका साइज बहुत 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 छोटा होता है। Very small gaseous molecules having similar mass, size and shape. मान लो कोई एक पर्टिकुलर गैस ले लिया O2, तो O2 के जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे सबका साइज एक ही होगा, सबका मास एक ही होगा और सबका शेप भी एक ही होगा। इस थ्योरी के अनुसार पहला पॉइंट ये हुआ। दूसरा कहता है कि जो गैसियस मॉलिक्यूल्स है, volume of gaseous molecules is negligible. Volume of gaseous molecules is negligible with respect to, W R T का मतलब with respect to volume of container, यानी कंटेनर के वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में गैसियस मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम नेग्लिजिबल होता है, अर्थात ना के बराबर। देखो यहाँ पर बच्चा कंफ्यूज करता है, सर ये गैसियस मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम और गैस का वॉल्यूम क्या दोनों एक ही चीज़ है? नहीं बच्चे, गैस का वॉल्यूम का मतलब कंटेनर का वॉल्यूम। ये जो गैस है ना पूरे कंटेनर में फैल जाता है, तो गैस का वॉल्यूम और कंटेनर का वॉल्यूम दोनों बराबर होता है। लेकिन गैसियस मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम का मतलब वो जो पार्टिकल जिससे कि गैस बना हुआ है उन पार्टिकल्स का वॉल्यूम, उन मॉलिक्यूल्स के वॉल्यूम की यहाँ पर बात कर रहा है। यानी गैसियस मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम कंटेनर के वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में नेग्लिजिबली स्मॉल होता है, यानी ना के बराबर होता है। ये ध्यान रखना। दूसरा पॉइंट हुआ। तीसरा, there is no intermolecular force of attraction between gaseous molecules. यानी कि किसके लिए थ्योरी है? आइडियल गैस के लिए। तो आइडियल गैस का जो गैसियस मॉलिक्यूल्स है, जो पार्टिकल्स है, उनके बीच में किसी तरह का इंट्रैक्शन फोर्स नहीं लगता, यानी ना तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ना ही फोर्स ऑफ रिपल्सन होता है। किसी भी दो पार्टिकल के बीच में इंट्रैक्शन फोर्स होगा ना तभी पोटेंशियल एनर्जी होता है। पोटेंशियल एनर्जी एग्जिस्ट ही करता है इंट्रैक्शन फोर्स से, चाहे रिपल्सन का हो चाहे अट्रैक्शन का हो। लेकिन अगर पार्टिकल के बीच में अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स नहीं लग रहा तो इसका मतलब यह है कि पार्टिकल के बीच में पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। तो ये सिद्धांत कहता है कि चूंकि आइडियल गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, उनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता, यानी ना तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और ना ही रिपेल करते हैं। जिसका मतलब है कि आइडियल गैस का पोटेंशियल एनर्जी पीई, पी का मतलब पोटेंशियल एनर्जी आइडियल गैस में जीरो होता है, याद रखना है, बहुत जगहों पर काम आता है। थर्मोडायनेमिक्स में मैंने पढ़ाया है इस पॉइंट को और यहीं से ले गया हूँ, मतलब यहीं से मैंने बोला था KTG में पढ़े थे तो KTG में पढ़ा रहा हूँ। पोटेंशियल एनर्जी आइडियल गैस के पार्टिकल्स के बीच में जीरो होगा, आइडियल गैस का जीरो होगा, क्योंकि intermolecular force of attraction zero होता है, या कहें तो intermolecular force of attraction gases molecule के बीच में नहीं होता। चौथा point, molecules are moving in random motion. Random का मतलब जिधर मैंने उधर जाएगा, मर्जी है उसकी। गैसेस मॉलिक्यूल का मोशन रैंडम, तितर बितर, यहाँ पार्टिकल है तो इधर भी जा सकता है, इधर भी जा सकता है, इधर भी जा सकता है, कहीं पर भी जा सकता है। कहता है गैसियस मॉलिक्यूल का मोशन रैंडम है, कहीं पर भी जा सकता है। रैंडम का मतलब कहीं पर भी जा सकता है, उसका दिशा फिक्स नहीं है। इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन, सारे ही जितने भी डायरेक्शन है, यहाँ अगर है इधर भी, इधर भी, इधर भी, कहीं भी जा सकता है। लेकिन जब भी मूव करेगा तो स्ट्रेट लाइंस में मूव करेंगे। जो भी पार्टिकल गैसियस मॉलिक्यूल्स का है मूव किया, तो मान लो ये पार्टिकल है, इधर गया, इधर गया, आगे गया, पीछे गया, कहीं भी, लेकिन कभी भी मूव करेगा बच्चे तो स्ट्रेट लाइन में मूव करेगा, कहीं पर भी, इधर भी आया तो स्ट्रेट लाइन में, यानी कि मूवमेंट होता है गैसियस पार्टिकल का एक कर्व, कर्वेचर में नहीं बल्कि स्ट्रेट लाइंस में पार्टिकल मूव करते हैं। तो ये चार पॉइंट हुआ, इसको नोट कीजिए। जो अगला पॉइंट है KTG का, kinetic theory of gas का, सारे पॉइंट्स आपको बढ़िया से याद करना है, है ना। पूछता है कि KTG के अनुसार यानी kinetic theory of gas के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सही है कौन सा गलत है। तो सारे पॉइंट्स यदि याद रहेंगे तभी आप थ्योरेटिकल क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। देखो अगला पॉइंट क्या कहता है, पांचवा point, molecules are colliding with each other, molecules are colliding with each other and with the wall of container. यानी मॉलिक्यूल्स जितने भी हैं आपस में भी टकरा रहे हैं। मान लो यही कमरा है और इसमें आइडियल गैस के पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स है, तो मॉलिक्यूल्स आपस में भी टकरा रहा है एक दूसरे से और कंटेनर के वॉल से भी टकरा रहा है, है कि नहीं। और जितने भी कॉलिजन्स हैं, चाहे आपस में मॉलिक्यूल्स का टकराने की बात हो या फिर कंटेनर के वॉल से टकराने की बात है, सारे के सारे कॉलिजन परफेक्टली इलास्टिक है। ये लिखा हुआ है, all collisions are perfectly elastic. Perfectly elastic का मतलब काइनेटिक एनर्जी में लॉस नहीं होगा, यानी पूरे सिस्टम में काइनेटिक एनर्जी जो है वो कांस्टेंट रहेगा, चेंज नहीं करेगा। पहली बात हम लोगों ने क्या सीखा कि जो पार्टिकल्स है एक दूसरे से टकरा रहा है और कंटेनर के वॉल से भी टकरा रहा है, जितना भी टक्कर है, जितना भी कॉलिजन है, सारे के सारे परफेक्टली इलास्टिक। परफेक्टली इलास्टिक का मतलब ये होता है बच्चे कि मान लो कि एक पार्टिकल ये है, और ये दूसरा पार्टिकल था जो कि यहाँ गया और इससे टकराया, है कि नहीं। तो टकराने के बाद दोनों का इंडिविजुअल का स्पीड चेंज कर सकता है, यानी दोनों का इंडिविजुअल का काइनेटिक एनर्जी चेंज कर सकता है, लेकिन ओवरऑल काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं करेगा। यानी शुरुआत का जितना काइनेटिक एनर्जी दोनों पार्टिकल को मिला करके था, बाद में टकराने के बाद भी टोटल काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल का यानी सिस्टम का चेंज नहीं करेगा। तो ऐसे कॉलिजन को कहते हैं परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन। बात समझ में आई ना? यानी मान लो कि ये बिल्कुल दीवार है जो कि रुका हुआ है, ये तो मूव करेगा नहीं, तो एक पार्टिकल जिस स्पीड से टकराया उसी स्पीड से वापस आएगा, तब उसकी काइनेटिक जितना टकराने के वक्त था उतना ही लौटने के बाद, यानी काइनेटिक एनर्जी पूरा सिस्टम का चेंज नहीं किया। तो ऐसे कॉलिजन को कहते हैं perfectly elastic collision. There is no loss of kinetic energy of system. System का मतलब जितने भी पार्टिकल्स हैं सबको मिला करके काइनेटिक एनर्जी टोटल चेंज नहीं करता। प्रेशर कैसे डेवलप होता है, अगला पॉइंट। ये जो कंटेनर में कहते हो कि गैस का इतना प्रेशर है, बेसिकली क्या होता है कंटेनर में ना, है कि नहीं, ये मान लो ये कंटेनर का वॉल है, अब ये पार्टिकल इधर से आएगा, ये पार्टिकल यहाँ से चला, यहाँ से चला, यहाँ टकराया, है कि नहीं। अब ये पार्टिकल जब टकराया तो टकरा करके वापस भी जाएगा, ये टकराया इधर गया और फिर टकरा के वापस भी जाएगा। तो पार्टिकल जो टकरा करके वापस गया तो उसके मोमेंटम में चेंज हुआ, एम वी से गया था एम वी से ही लौट गया, यानी चेंज हो गया टू एम वी, क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो गया, इधर अगर प्लस है तो उधर माइनस है, या उधर अगर प्लस है तो इधर माइनस है, यानी change in momentum per unit time, ये फोर्स होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया जो है ना प्रेशर होता है। यानी बेसिकली जो पार्टिकल कंटेनर के वॉल से टकरा रहा है उसको धक्का दे रहा है, पुश कर रहा है, फोर्स अप्लाई कर रहा है, क्योंकि मोमेंटम चेंज करेगा, तो उस फोर्स पर यूनिट एरिया वही प्रेशर क्रिएट, उस पुश की वजह से प्रेशर क्रिएट होता है। यानी याद रखना है, क्या याद रखना है, याद ये रखना है कि जो कंटेनर में प्रेशर डेवलप होता है वो पार्टिकल कंटेनर के वॉल से टकराता उसकी वजह से होता है। ये पार्टिकल आपस में भी टकरा रहा है कंटेनर के बीच में, जैसे मान लो ये कंटेनर है, यही कमरा कंटेनर है जिस रूम में मैं पढ़ा रहा हूं, तो अगर मान लो कमरे के बीच में पार्टिकल टकराया तो कमरे के बीच में पार्टिकल को टकराने से प्रेशर डेवलप नहीं हो रहा, ये पार्टिकल जा करके कंटेनर यानी इस वॉल को धक्का मारेगा और धक्का मार के वापस आएगा, उससे प्रेशर क्रिएट होगा। Pressure is due to constant bombardment, मतलब क्या, टकराना, of gaseous molecules against the wall of container, ये लिखा हुआ है। Pressure in container is due to constant bombardment, बार बार धक्का मारा होता है, बम्बार्डिंग कर रहा होता है, of gaseous molecules against the wall of container. याद रखना है, कंटेनर के वॉल में टकराने की वजह से प्रेशर डेवलप होता है, आपस में पार्टिकल को टकराने से प्रेशर डेवलप नहीं होता।
अगला point, there is almost no effect of gravity on gaseous molecule. देखो ये मार्कर है, इसको हम अगर छोड़ेंगे तो कहाँ जाएगा, नीचे, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। हम लोग भी धरती से चिपके हुए हैं, क्यों भाई, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। लेकिन गैसियस पार्टिकल्स ना, यहाँ अगर हम पकड़े हुए और उसको अगर छोड़ दे, पकड़ तो सकते नहीं, लेकिन मान लो कि अगर हम पकड़े हैं और अगर इसको छोड़ दे तो वो गैसियस पार्टिकल कहीं भी रैंडम मौसम ऊपर जा सकता है, इधर जा सकता है, नीचे ही जाएगा, ऐसा कोई गारंटी नहीं है। यानी कि गैसियस पार्टिकल पर ऑलमोस्ट ग्रेविटी का असर नहीं होता। कैसे गैसियस पार्टिकल की बात करें, कौन सा गैस, आइडियल गैस। ये जो थ्योरी है किसके लिए, आइडियल गैस के पार्टिकल नेग्लिजिबली स्मॉल साइज के होते हैं, उस पर ग्रेविटी का असर ना के बराबर होता है। वह लिखा है there is no, there is almost no effect of gravity on gaseous molecules. आठवां last point, average translational kinetic energy. देखो काइनेटिक एनर्जी बहुत तरह का होता है, जैसे अगर मैं इस तरह से चल रहा हूं तो ये ट्रांसलेशनल मोशन हुआ, तो हमारा चलना जो एनर्जी डेवलप करेगा हाफ एम वी स्क्वायर, वो ट्रांसलेशनल कहा जाएगा। रोटेशनल, ये पार्टिकल मान लो कि मार्कर है रोटेट कर रहा है तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। और चीज़ जब वाइब्रेट करती है ना, थर्मोडायनेमिक्स में सिखाया है, तो वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी भी होता है। हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं भाई, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, और वो भी कौन सा, average, average translational kinetic energy, क्योंकि पार्टिकल सारे ना, सबका स्पीड एक जैसा नहीं होता, सबका स्पीड अलग अलग हो सकता है, तो उनका एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहे हैं, जो कि अभी हम प्रूफ करेंगे। Average translational kinetic energy gaseous particles का, यानी गैस का जो होता है, directly proportional to absolute temperature. Average translational kinetic energy is directly proportional to absolute temperature. ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या, एब्सोल्यूट टेम्परेचर कहो या टेम्परेचर इन केल्विन कहो, दोनों में कोई फर्क नहीं। ये कह रहा है यहां पर बच्चे कि ये जो काइनेटिक एनर्जी होगा कौन सा, एवरेज, पहली बात, और वो भी कौन सा, translational average kinetic energy, this will be directly proportional to T. T क्या, temperature, and temperature must always be in kelvin, है कि नहीं। तो जितना भी पॉइंट्स हमने आपको पढ़ाया है बढ़िया से याद कर लेना है। अरे दो मिनट में पूरे पॉइंट्स को रिवाइज कर सकते हैं। क्या क्या पॉइंट है, एक गैस जो होता है उसमें बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं और उनका साइज बहुत छोटा होता है, लेकिन जितने भी पार्टिकल है सबका साइज, मास और शेप बराबर होगा, पहला पॉइंट। दूसरा, गैसियस मॉलिक्यूल्स का जो मास होता है, गैसियस मॉलिक्यूल्स का जो वॉल्यूम कहो, मास नहीं, गैसियस मॉलिक्यूल्स का जो वॉल्यूम होता है कंटेनर के वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में नेग्लिजिबली स्मॉल होता है, है कि नहीं। Volume of gaseous particles is negligibly small with respect to volume of container. तीसरा पॉइंट क्या था, ये गैसियस जो पार्टिकल्स है ना, उनके आपस में इंट्रैक्शन नहीं होता, यानी आपस में वो ना तो अट्रैक्ट करते हैं और ना तो रिपेल करते हैं। इसका मतलब है कि आइडियल गैस के पार्टिकल के बीच में पोटेंशियल एनर्जी नहीं होता।
चौथा पॉइंट, जितने भी particles gaseous molecules randomly move कर रहा है, इधर उधर तितर बितर जिधर मन है उधर, लेकिन जब भी मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइंस में मूव कर रहा है। पांचवा पॉइंट, ये जो गैसियस मॉलिक्यूल्स जो हैं आपस में भी टकरा रहे हैं और कंटेनर के वॉल से भी टकरा रहे हैं, लेकिन जितना भी टक्कर है, जितना भी कोलिजन, सब परफेक्टली इलास्टिक है। परफेक्टली इलास्टिक फिजिक्स का टर्म है, पढ़ते हो, जिसमें कि ओवरऑल सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं करता है कि नहीं। और फिर क्या कहता है कि ये जो प्रेशर डेवलप होता है क्या पार्टिकल को आपस में टकराने की वजह से होता है? नहीं, ये पार्टिकल गैसियस मॉलिक्यूल्स कंटेनर के वॉल को धक्का देंगे, टकराएंगे, उससे प्रेशर क्रिएट होता है। ग्रेविटी पर, ग्रेविटी का असर पार्टिकल के ऊपर में ना के बराबर, गैसियस मॉलिक्यूल पर ग्रेविटी का असर लगभग ना के बराबर होता है, है ना। इंटरेस्टिंग है, सारा रिवीजन हो गया। और last point that is very very important, जिसको कि डेरिवेशन भी करेंगे, average translational kinetic energy of gaseous molecule is directly proportional to absolute temperature, यानी टेम्परेचर इन केल्विन। तो KTG थ्योरी का हम लोगों ने थ्योरी पढ़ लिया, पोस्टुलेट्स पढ़ लिया। अब न्यूमेरिकल करने के लिए कुछ फार्मूले की जरूरत पड़ती है, तो न्यूमेरिकल पर्पज से कुछ फार्मूला यहाँ पर डिराइव कर रहे हैं। KTG थ्योरी के अनुसार, यानी कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा करके फिजिक्स के रूल से ये प्रूफ किया गया कि P V equal to एक बटा three small M capital N U R M S square के बराबर होता है। इसमें टर्म जो है उसको समझना है। पी प्रेशर है, we volume है, वो तो बताते ही रहा हूँ। P V equal to N R T में पी प्रेशर है गैस के चलते। किसके लिए फार्मूला लिख रहे हैं? आइडियल गैस के लिए। थ्योरी किसके लिए थी? आइडियल गैस के लिए थी। पी और वी, वी क्या? वॉल्यूम किसका? गैस का, गैसियस मॉलिक्यूल्स का नहीं बल्कि किसका? गैस का। गैस का वॉल्यूम का मतलब क्या? कंटेनर का वॉल्यूम। एक बटा तीन स्मॉल एम क्या? एक पार्टिकल का मास है, एक मॉलिक्यूल का मास है, और कैपिटल एन क्या है? टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है। एक स्पीड यहां पर है जिसको यू आर एम एस कह रहे हैं। यू का मतलब speed, R M S root mean squared, root mean squared speed. ये यू आर एम एस क्या है? पढ़ते हैं रूट मीन स्क्वायर्ड, मीन का मतलब एवरेज भी होता है। तो root mean squared speed basically क्या होता है? इसके नाम में उसका अर्थ छुपा हुआ है। बहुत सारे पार्टिकल्स है और सारे पार्टिकल का स्पीड डिफरेंट हो सकता है, अलग अलग हो सकता है। कुछ मॉलिक्यूल बहुत स्लो घूम रहे हैं, कुछ फास्ट घूम रहे हैं, यानी <coughs> जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं सबका अपना अपना स्पीड होगा। तो एक एवरेज स्पीड होता है। एवरेज स्पीड कैसे निकालते हो? एवरेज स्पीड के लिए जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं सबका स्पीड जोड़ दिया, U one plus U two plus U three plus U four, N number of molecules का सारा स्पीड जोड़ दिया और टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स से डिवाइड कर दिया, तो कौन सा स्पीड? एवरेज स्पीड। वो भी आगे पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ ये एवरेज स्पीड नहीं है बच्चे। जब KTG थ्योरी से कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम प्रिंसिपल को अप्लाई करके ये फार्मूला आता है तो उस फार्मूले में स्पीड इस तरह से कुछ आता है। जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, सारे मॉलिक्यूल्स के स्पीड का स्क्वायर का summation divide by total number of molecules और फिर उसका स्क्वायर रूट। यानी पहला पार्टिकल का स्पीड you one, दूसरे का you to, तीसरे का you three और एनथ जो पार्टिकल उसका स्पीड you N, और सबका स्क्वायर कर दिया, सबको जोड़ दिया, है कि नहीं, है ना। स्क्वायर स्पीड समेशन सारे मॉलिक्यूल्स के स्पीड के स्क्वायर का, और मीन का मतलब जितने भी मॉलिक्यूल्स है उसे डिवाइड कर दिया, और रूट का मतलब क्या, स्क्वायर रूट, है ना। इसके नाम में यार छुपा हुआ है रूट मीन स्क्वायर स्पीड। अगर मान लो कि पांच पार्टिकल तुम्हारे पास है तो पहले पार्टिकल का स्पीड का स्क्वायर, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का और पांचवें का, और डिवाइड बाई फाइव और स्क्वायर रूट ले लिया तो ये U R M S speed कहलाता है, root mean square speed speed कहलाता है, और यही स्पीड यहाँ पर है, है कि नहीं। अब इसका वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करें, यू आर एम एस का वैल्यू टेम्परेचर के रिस्पेक्ट में किस तरह से, मोलर मास के रिस्पेक्ट में किस तरह से कैलकुलेट करें, वो हम लोग सीखते हैं इसी फार्मूले से। तो देखो भाई, एक मोल गैस लिया, कौन सा गैस, किसके लिए थ्योरी है, आइडियल गैस। तो एक मोल आइडियल गैस लिया, तो एक मोल आइडियल गैस के लिए एक फार्मूला तो पहले ही पढ़ चुके, P V equal to N R T, ये तो भूलना ही नहीं। P V equal to N R T, तो एन का वैल्यू वन, तो P V equal to R T, पहली बात। और एक मोल लिया, एक मोल में कितना पार्टिकल होता है, एवोगाड्रो नंबर, यानी basically capital N total number of particles Avogadro number के बराबर, एन ए क्या, एवोगाड्रो नंबर। और एक पार्टिकल का मास स्मॉल एम है तो ये हो जाएगा स्मॉल एम गुने एन ए, स्मॉल एम गुने एन ए, एक पार्टिकल का mass small M, N A से गुना कर दिया तो एवोगाड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल का मास, एक मोल पार्टिकल के मास को मोलर मास कहते हैं बच्चे। कहाँ सिखाया था, सिखाते ही रहते हैं, मोल कॉन्सेप्ट में डिटेल में सिखाया है। यानी बेसिकली एम गुने एन ए एक मोल का मास हो गया, एक मोल गैसियस पार्टिकल का मास हो गया, एक मोल के मास को कहते हैं मोलर मास, को रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल एम से। अब इस फार्मूले में आते हैं P V equal to R T, एक मोल के लिए एक बटा तीन स्मॉल एम गुने एन ए, ये कैपिटल एम के बराबर हो गया, कैपिटल एम के बराबर हो गया, कैपिटल एम के बराबर हो गया, और यू आर एम एस का स्क्वायर पुट कर दिया। तो यू आर एम एस के लिए एक फार्मूला आ गया, बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला, महा फार्मूला है, और इस फार्मूला को आपको याद कर लेना है, इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है। एक तरह का स्पीड पढ़े, दो तरह का और भी पढ़ेंगे। U R M S root mean squared speed का एक फार्मूला टेम्परेचर और मोलर मास के रिस्पेक्ट में आया, क्या भाई, U R M S equal to three R T divide by P M का स्क्वायर रूट। आर टी की जगह पर पी बी पुट कर सकते हैं क्योंकि P B equal to R T है कि नहीं, तो three P B and divide by M का स्क्वायर रूट वो भी हम पुट कर सकते हैं। यहाँ पर टेम्परेचर और मोलर मास के रिस्पेक्ट में यू आर एम एस का फार्मूला तुम्हारे पास आया, जिसको कि याद कर लेना है, बढ़िया से दो बार तीन बार लिख करके दिमाग में बैठा लेना है। इस पर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है।
अब ये U R M S, molar mass, R और टी का हम यूनिट क्या पुट करेंगे। बहुत बच्चा यूनिट में गड़बड़ी करने की वजह से फार्मूला रटे था, आंसर गलत निकाल लेता है। देखो भाई सब ऐसा यूनिट में पुट करो। ऐसा यूनिट का मतलब अगर स्पीड है तो मीटर पर सेकेंड, अगर स्पीड है तो यू आर एम एस का यूनिट क्या, इन मीटर पर सेकेंड। तो आर भी ना ऐसा यूनिट वाला कौन सा, जूल पर मोल पर केल्विन वाला, यानी बेसिकली क्या 8.314 वाला, ये ऐसा यूनिट में होता है, जूल वाला है ये। तो आर का वैल्यू 8.314। टेम्परेचर का तो कोई ऑप्शन नहीं, temperature must always be in kelvin. और ये मोलर मास मैक्सिमम टाइम बच्चा जो एरर करता है, गलती करता है, यहां पर करता है मोलर मास का वैल्यू पुट करने में। जैसे O2 gas था, O2 gas का सोलह दूना बत्तीस पुट कर दिया, गलत हो गया बच्चे। ग्राम में नहीं, सब ऐसा यूनिट में, यानी मोलर मास भी किलो में पुट करो। एक मोल का मास किलो में 32 ग्राम ना होता है, किलो के लिए क्या होगा बत्तीस बटा एक हजार। यानी कोई भी गैस है उसका मोलर मास जो आपने ग्राम पर मोल में पुट किए हो, याद रखे हो, करते हो, निकालते हो, उसका वैल्यू हमें पुट करना है किलो मोल में, किलो पर मोल में। यानी जो आपने रटा हुआ, जैसे हीलियम का 4 होता है, 4 ग्राम पर मोल, तो चार बटा एक हज़ार कर देना, वो किलो में हो जाएगा। और फिर यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो एकदम बिल्कुल आंसर करेक्ट आएगा, और वो आएगा मीटर पर सेकेंड में। तो यूनिट का खास ख्याल रखना जरूरी है। तो अभी तक KTG थ्योरी में दो फार्मूला इंपॉर्टेंट आया, एक तो ये कभी-कभी इससे भी क्वेश्चन पूछता है, और ये कि ये फार्मूला यूनिट के साथ यूनिट गड़बड़ करेगा तो आंसर आपका गलत आएगा। नोट कीजिए इसको। तो हम लोगों ने पढ़ लिया U R M S three R T by M का स्क्वायर रूट। चलो उस फार्मूले को यूज करके ना average translational kinetic energy calculate करते हैं, है ना। Calculation of average translational kinetic energy बताया था, ट्रांसलेशनल मोशन होगा और स्पीड जो होगा वो एवरेज वाला लेंगे। कौन सा एक तरह का एवरेज जो आ रहा है यू आर एम एस कह रहे हैं, रूट मीन स्क्वायर स्पीड जो ले रहे हैं। तो देखो भाई एक मोल के अनुसार यानी काइनेटिक एनर्जी पर मोल निकालना चाह रहे हैं, average translational kinetic energy per mole. कहीं पर भी आप के लिख रहे हैं ना तो काइनेटिक एनर्जी कौन सा वाला है, ट्रांसलेशनल वाला है, है कि नहीं, और एवरेज है, एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, उसका मतलब ये हुआ। तो एक मोल के लिए फार्मूला क्या होता है काइनेटिक एनर्जी का, हाफ एम वी स्क्वायर। तो हाफ एम, एम का मतलब क्या, मास, एक मोल के मास को मोलर मास कहते हैं, कैपिटल एम मोलर मास है। और यू आर एम एस का स्क्वायर, यहां पर स्पीड क्या है यू आर एम एस, उसका क्या स्क्वायर, और यू आर एम एस का formula three R T by M का स्क्वायर रूट, तो स्क्वायर कर देंगे तो three R T by M हो गया। ये एम एम क्या हो गया बच्चे, कैंसिल आउट हो गया। यानी एक फार्मूला बड़ा ही महत्वपूर्ण, बड़ा ही इंपॉर्टेंट महा फार्मूला तुम्हारे पास आ रहा है काइनेटिक एनर्जी पर मोल का। काइनेटिक एनर्जी कौन सा, ट्रांसलेशनल वाला, वो भी एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी एक मोल का, पर मोल का मतलब एक मोल कितना आया three by two R T. इस फार्मूले को रट लेना है, याद कर लेना है, ये महा फार्मूला है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और इस फार्मूले में देखो कि जो फार्मूला आया वो इंडिपेंडेंट ऑफ मोलर मास है।
इसमें मोलर मास कहीं पर है ही नहीं, अर्थात अगर टेम्परेचर सेम है तो वो कौन सा गैस है उससे कोई मतलब नहीं, सारे गैस के लिए सेम ही टेम्परेचर पर, चाहे वो गैस हीलियम हो, O2 हो, N2 हो, एनी गैस हो, कोई भी गैस हो और आइडियल बिहेवियर हो, तो काइनेटिक एनर्जी पर मोल का वैल्यू उस टेम्परेचर पर सारे गैस का बराबर होगा। मान लो 27 डिग्री सेल्सियस पर एक मोल O2 gas का काइनेटिक एनर्जी 5 जूल था, तो हीलियम गैस का भी 27 डिग्री सेल्सियस पर एक मोल का काइनेटिक एनर्जी 5 जूल ही होगा, क्योंकि टेम्परेचर सेम है। एक ही फैक्टर पर डिपेंड करो, फैक्टर क्या है, टेम्परेचर। तो एक मोल के लिए यही तो पढ़ रहे थे कि average translational kinetic energy directly proportional to absolute temperature. Temperature must always be in kelvin. Temperature हमेशा किसमें, केल्विन में। अगर डिग्री सेल्सियस में दिया 273 जोड़ोगे और उसको केल्विन में कन्वर्ट करोगे, है कि नहीं। क्या एक मॉलिक्यूल का एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। एक मोल में कितने पार्टिकल होते हैं, एवोगाड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल होता है। तो तुमको पता है कि एक मोल का काइनेटिक एनर्जी है three by two R T, तो एक पार्टिकल का कितना होगा, एवोगाड्रो नंबर से डिवाइड कर दिया, three by two R T divide by N A, तो तुम्हारे पास यही काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल का पर मॉलिक्यूल आ गया, है कि नहीं। अब ये आर कांस्टेंट है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, और एन ए भी कांस्टेंट है, एवोगाड्रो कांस्टेंट, तो आर अपॉन एन ए भी एक कांस्टेंट होगा, उसको के कहा, एक नया कांस्टेंट को पुकारा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। तो फार्मूला हो गया थ्री बाई टू, इसको के कह दिया तो थ्री बाई टू के टी। ये फार्मूला भी बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है, यानी कि एक मॉलिक्यूल गैसियस मॉलिक्यूल है, उसका एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू थ्री बाई टू के टी होगा, और ये भी सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है, कौन सा गैस है उसे कोई मतलब नहीं। अगर आइडियल बिहेव कर रहा है, टेम्परेचर यदि सेम है तो कोई भी गैस हो, एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल का सारे गैस के लिए सेम होगा, यदि टी का वैल्यू सेम है। Temperature must always be in kelvin, है कि नहीं। और के का वैल्यू क्या रटना है? नहीं रटना नहीं है, तुम्हें आर पता है, एन ए पता, आर को एन ए से डिवाइड करेंगे तो के का वैल्यू आ जाएगा। तो एक मोल का फार्मूला क्या याद रखना है, एक मोल का एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी जो आएगा three by two R T, तो एन मोल का कितना थ्री बाई टू एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, और एक मॉलिक्यूल का कितना तो थ्री बाई टू के टी, के का value R upon N A. इतना फार्मूला अगर आपने याद कर लिया तो एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी वाला सारा क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएगा। यूनिट का खास ख्याल रखना है, आर का वैल्यू जूल में 8.314 और यदि कैलोरी में पूछा तो 2 कैलोरी के बराबर होता है, जो कि न्यूमेरिकल से हम लोग यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो ये थ्योरी हुई KTG थ्योरी, दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो, और जितने भी फार्मूले हैं सब कंठस्थ याद कर लो, यूनिट के साथ कौन सा यूनिट हम पुट करेंगे तो करेक्ट आंसर आएगा।
तो KTG थ्योरी में किस तरह के न्यूमेरिकल आते हैं उनको हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कहता है कि यूआरएमएस निकालो, calculate URMS of O2 gas at 27 degree Celsius. तो जैसे ही देखा कि तुरंत दिमाग में फार्मूला आ गया यूआरएमएस का, है कि नहीं? क्या फार्मूला होता है बच्चा? टेम्परेचर की बात करा three R T by M का स्क्वायर रूट, यूनिट गड़बड़ नहीं करोगे। तो आर का वैल्यू तुमको पता है कितना पुट करोगे, 8.314 जूल वाला। Temperature must always be in kelvin, बहुत बार पढ़ा, अनंत बार पढ़ा। 27 डिग्री का मतलब कितना केल्विन? 300 केल्विन, 273 जोड़ते हैं। टेम्परेचर केल्विन में 300 और मोलर मास O2 का 32। क्या ये सही है? नहीं बच्चे, ये सही नहीं है। क्या मिस्टेक किया? जनरली मिस्टेक बच्चा यहीं पे कर जाता है, ये गलत आंसर है। ये मोलर मास किलो में, ये किसमें 32 जो आप याद किए वो ग्राम पर मोल में होता है, तो किलो के लिए 1000 से डिवाइड कर दिया या कहो टेन पर माइनस थ्री से गुना कर दिया, यही डिवाइड करोगे तो ऊपर में 10 का पावर 3 हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये सब 2.3 point three into ten power पाँच इस तरह से आएगा, या फिर ये अगर 23 करोगे ये 10 का पावर 4, ये स्क्वायर रूट कर लेना और ये 10 का पावर 2 हो जाएगा। इतना मीटर पर सेकेंड ये आंसर आपका आ जाएगा, है कि नहीं? तो बड़ा आसान है, यूनिट आपको एकदम बिल्कुल सही पुट करना है। Question number 2, a container has 10 molecules, gaseous molecules, 5 of them have a speed equal to 10 meter per second, 3 of them have a speed equal to 20 meter per second और बचा खुचा rest have a speed equal to 30 meter per second. Calculate URMS. ऐसे क्वेश्चन में जिसमें कि एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स लिया हुआ है, 10 मॉलिक्यूल, 20 मॉलिक्यूल, 25 मॉलिक्यूल ऐसा, और सब इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स के स्पीड की बात कर रहा है, तो थ्री आर टी बाई एम का स्क्वायर रूट नहीं लगाओगे क्योंकि टेम्परेचर मोलर मास नहीं पता। फिर क्या बेसिक फार्मूला जो तुम्हारे पास है यूआरएमएस का मैथमेटिकल फार्मूला, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं सारे मॉलिक्यूल्स के स्क्वायर को करके जोड़ देते हैं और टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स से डिवाइड करके स्क्वायर रूट लेते हैं, यानी बेसिक फार्मूला लगाओगे तो क्वेश्चन तुम्हारा सॉल्व हो जाएगा। क्या बेसिक फार्मूला है भाई? U R M S it is equal to U one का स्क्वायर प्लस यू टू का स्क्वायर, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं सबका स्क्वायर कर दिया और टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से डिवाइड कर दिया और इसका स्क्वायर रूट ले लिया। ये आपका बेसिक फार्मूला पे क्वेश्चन तुम्हारा सॉल्व होगा, है कि नहीं? तो करते हैं। कहता यह है कि 10 मॉलिक्यूल्स में से 5 मॉलिक्यूल का स्पीड 10 मीटर पर सेकंड है, तो 10 का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर कितनी बार? 5 बार, तो 5 गुने 10 का स्क्वायर हो जाएगा मैथमेटिकली। उसके बाद फिर 3 मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिनका स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है, तो 20 का स्क्वायर, 20 का स्क्वायर, 20 का स्क्वायर कितना बार लिखना पड़ेगा? 3 बार, यानी 3 गुने 20 का स्क्वायर, ऐसे करके जोड़ते जाओगे, है कि नहीं?
और बाकी जो मॉलिक्यूल बच गया कितना हो गया, 5 3 8, दो मॉलिक्यूल बच गया, तो उनका स्पीड 30 मीटर पर सेकंड है, यानी 30 का स्क्वायर 30 का स्क्वायर कितनी बार लिखोगे, दो, दो बार, तो 2 गुने 30 का स्क्वायर है कि नहीं, और डिवाइड कर दोगे टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स 10 से, और इसका क्या कर लेना, स्क्वायर रूट कर लेना है भाई, पावर हाफ का हो या स्क्वायर रूट का हो, दोनों बात सेम होती है। तो आ जाएगा 3500 बटा 10 का स्क्वायर रूट, ये जीरो जीरो कैंसिल होकर के 350 का स्क्वायर रूट, ये आंसर हो जाएगा मीटर पर सेकंड, है ना इंटरेस्टिंग। तो अगर गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है और उनका सबका स्पीड दिया हुआ है तो इस तरह से क्वेश्चन आप यूआरएमएस का सॉल्व करते हैं मैथमेटिकल फॉर्मूले से। Question number 3, calculate average translational kinetic energy of 1 mole of O2 and 1 mole of N2 at 27 degree Celsius. दो क्वेश्चन है, O2 का भी मोलर काइनेटिक एनर्जी निकालना है, मोलर का मतलब एक मोल का, और N2 का भी निकालना है 27 डिग्री सेल्सियस। क्या कॉन्सेप्ट है, टेम्परेचर सेम है बच्चे, दो गैस है, कौन सा गैस है उसे कोई मतलब नहीं है, माने कि आइडियल बिहेवियर है, और कौन सा गैस है उसे कोई मतलब नहीं का मतलब सिर्फ एक फैक्टर पे डिपेंड करो, फैक्टर है टेम्परेचर। क्या दोनों के लिए आंसर सेम होगा? बिल्कुल सेम होगा, दोनों का मोल सेम है, दोनों के लिए टेम्परेचर सेम है, तो दोनों का काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू भी सेम होगा। काइनेटिक एनर्जी तुमको पता है एक मोल के लिए क्या formula, three by two R T. ये किसके लिए लिखा, N2 के लिए लिखा कि O2 के लिए लिखा कि किसी भी गैस के लिए? किसी भी गैस के लिए। और कौन सा gas, ideal gas, N2 O2 दोनों आइडियल गैस है, कुछ भी मेंशन नहीं तो माने कि आइडियल गैस है, तो ये दोनों के लिए आंसर ये होगा, दोनों के लिए for O2 as well as N2, क्योंकि टी दोनों का सेम है, तो थ्री बाई टू, अगर आंसर जूल में दिया है, यूनिट का भी गेम है, तो आर का वैल्यू 8.314 जूल वाला, temperature must always be in kelvin, 27 degree का मतलब 300 केल्विन, इतना जूल आएगा एक मोल का एनर्जी। और यही अगर आंसर कैलोरी में दिया, डिपेंड करता है कि आंसर किसमें दिया, तो थ्री बाई टू are का वैल्यू कैलोरी में 2 होता है, 300 से मल्टीप्लाई कर देना, तो यह आंसर तुम्हारे पास आएगा कैलोरी में, यानी कैलोरी पर मोल, जूल पर मोल। तो यूनिट क्या दिया है, चार ऑप्शन में से यूनिट दिया रहेगा ना, या तो जूल होगा कैलोरी होगा, तो उसके अनुसार आर का वैल्यू पुट करोगे और आंसर तुम्हारे पास आ जाएगा। यूनिट हम हमेशा ही सिखाते रहते हैं, थर्मोडायनेमिक्स में बहुत बार सिखाया कि आर का वैल्यू कौन सा लेना है, डिपेंड करता है कि आंसर किसमें दिया। नोट कीजिए। Question number 4, calculate average translational kinetic energy of 5 mole of O2 gas and 5 mole, एक मोल नहीं बल्कि इसका भी 5 mole, 5 mole of N2 gas at 27 degree Celsius. जानबूझ के क्वेश्चन दिया, पिछले क्वेश्चन में एक मोल था, इस क्वेश्चन में 5 मोल है। बताओ दोनों के लिए आंसर सेम होगा कि डिफरेंट होगा? दोनों का मोल सेम, दोनों के लिए टेम्परेचर सेम, तो कौन सा गैस है उसे कोई मतलब नहीं है, दोनों के लिए आंसर क्या होगा, सेम होगा।
काइनेटिक एनर्जी एवरेज वाला क्या formula, three by two R T होता है एक मोल के लिए, तो एन मोल के लिए three by two N R T. Formula का इस्तेमाल बढ़िया से आना चाहिए। तो three by two number of mole कितना, पाँच, आर का वैल्यू जूल में eight point three one four, temperature must always be in kelvin, यह आंसर तुम्हारे पास आ जाएगा जूल में, है ना इजी। ये किसके लिए आंसर लिखा, दोनों के लिए, फॉर ओ टू का हो और एन टू का हो, ये दोनों के लिए आंसर है। <clears throat> अगर कैलोरी में आंसर चाहिए तो three by two number of mole पाँच, आर का वैल्यू सिर्फ दो कर देना और आंसर तुम्हारे पास कैलोरी में आ जाएगा, है कि नहीं। ऐसा ही एक क्वेश्चन देखो यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर फाइव, अगर कहे calculate average kinetic energy for one molecule, एक मोल के लिए पूछा, पाँच मोल के लिए पूछा, अब एक मॉलिक्यूल के लिए पूछ रहा है। For one molecule of helium and O two at twenty seven degree Celsius, अगर ये पूछता तो पहले बात देखो कि दोनों एक ही, for one molecule of helium and one molecule of O two, यानी दोनों का एक एक मॉलिक्यूल, दो क्वेश्चन मान लो कि एक मॉलिक्यूल हीलियम और एक मॉलिक्यूल ओ टू के लिए आपको सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पर काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू बताना है, कैसे करोगे? पहले ये बताओ दोनों के लिए आंसर सेम होगा? बिल्कुल सेम होगा, क्योंकि मॉलिक्यूल की संख्या same, temperature same, three by two K T, वहां तो मोलर मास आता ही नहीं, तो दोनों के लिए आंसर सेम होगा। काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल के लिए क्या formula, three by two K T. अब के का वैल्यू रटने की जरूरत नहीं, के तुमको पता है कि आर अपॉन एन ए होता है, आर वैल्यू पता है, एन ए पता, दोनों का वैल्यू पुट करेंगे और आंसर आ जाएगा। तो थ्री बाई टू आर का वैल्यू कितना, अगर आंसर डिपेंड करता है किसमें है भाई, अगर जूल में है तो आर का value eight, eight point three one four और एन ए का वैल्यू सिक्स पॉइंट लगभग कर सकते हो six into ten पर ट्वेंटी थ्री, एग्जैक्ट वैल्यू कितना six point zero two two into ten पर ट्वेंटी थ्री होता है, लेकिन लगभग लोगे तो छः गुने दस का पावर तेईस। जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करना है तो, and temperature must always be in kelvin. ये जो आप कैलकुलेट करेंगे आंसर किसमें आएगा, जूल में। और यही अगर आर का वैल्यू दो पुट कर दोगे तो कैलोरी में आ जाएगा एक मॉलिक्यूल के लिए। हम यहाँ सिखाना ये चाह रहे हैं, गुना भाग नहीं सिखा रहे, सिखाना ये चाह रहे हैं कि अगर टेम्परेचर सेम है, मॉलिक्यूल की संख्या सेम होगी तो कौन गैसों से कोई मतलब नहीं, दोनों के लिए आंसर सेम होगा। ये काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल का किसके लिए निकाला, हीलियम के लिए भी यही आंसर होगा और O2 के एक मॉलिक्यूल के लिए भी आंसर यही होगा, CO2 के लिए यही होता, कोई भी गैसियस मॉलिक्यूल होता आंसर तुम्हारे पास सेम ही होता, क्योंकि एक ही फैक्टर पर डिपेंड करता है और फैक्टर है टेम्परेचर, यदि मोल सेम है या मॉलिक्यूल सेम है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या कहता है क्वेश्चन? ये कह रहा है कि kinetic energy of 2 mole of helium is 100 joule, यानी 2 मोल हीलियम लिया, उसका काइनेटिक एनर्जी, कौन सा काइनेटिक एनर्जी, किसकी बात करें, एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू 2 मोल हीलियम के लिए 100 जूल है। तो calculate kinetic energy of 10 mole of N2 gas, दूसरा गैस दे दिया और उसका मोल भी चेंज कर दिया एट सेम टेम्परेचर। क्या फाइंड आउट करना है, क्या सूत्र है, टी सेम है, ये फाइंड आउट करो, टी सेम है तो टेम्परेचर सेम है, तो आपका ये जो काइनेटिक एनर्जी डिपेंड करेगा अमाउंट पर, नंबर ऑफ मोल पर। तो 2 मोल का 100 जूल था तो 10 मोल का कौन सा गैस है उससे कोई मतलब नहीं है भाई। अगर हम निकालना चाहें कि kinetic energy of 10 mole of helium, क्या ये निकाल सकते हो? 2 मोल का है 100 जूल, तो ये 5 गुना, तो ये 5 गुना यानी कितना, 500 जूल होगा कि नहीं? तो ये गैस हीलियम है, अगर मोल सेम हो गया, अब N2 भी 10 ही मोल है, तो कौन सा अब गैस है, टेम्परेचर सेम है, तो उसके आंसर पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। यानी कि इसलिए कह सकते हैं kinetic energy of 10 mole, mole same, कौन सा गैस है भाई, N2 gas है, टेम्परेचर सेम है, मोल सेम है, तो काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू भी सेम होगा। यही कॉन्सेप्ट हम सिखाना चाह रहे हैं। गैस कौन सा उसे कोई मतलब नहीं है, डिपेंड कर रहा है अमाउंट पर, नंबर ऑफ मोल पर तो डिपेंड करेगा ही, जितना मोल ज़्यादा होगा काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू उतना ज़्यादा होगा। और सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है डिपेंड कर रहा है टेम्परेचर पर। दो गैस का अगर मोल सेम है, टेम्परेचर सेम है, तो एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू सेम होगा। यही सूत्र है, यही महासूत्र है। लास्ट क्वेश्चन, कैलकुलेट रेशियो, ये IIT में पूछ चुका है ऑब्जेक्टिव में। Calculate ratio of kinetic energy of O2 at 27 degree Celsius to 37 degree Celsius, यानी बेसिकली चार ऑप्शन दिया था। ये पूछ रहा है काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू 27 डिग्री सेल्सियस पर जो होगा और काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू जो 37 डिग्री सेल्सियस पर होगा उसका रेशियो क्या होगा। तो काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या, three by two R T, तो three by two R, three by two R क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, यानी काइनेटिक एनर्जी का रेशियो जो होगा एक ही गैस के लिए टेम्परेचर का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कि टेम्परेचर यहाँ पर कौन सा 27 डिग्री सेल्सियस और 37 डिग्री सेल्सियस। मान लो अगर कह दे काइनेटिक एनर्जी एक को के टू कह दे, एक को के वन कह दे, तो किसके बराबर, T two upon T one के बराबर, इस फंडामेंटल पे होगा। Three by two R, three by two R क्या हो गया, कैंसिल, और सेम ही गैस है यानी नंबर ऑफ मोल चेंज नहीं कर रहा, तो T two upon T one के बराबर। तो इसका टेम्परेचर 27 डिग्री, सत्ताईस बटा सैंतीस, बहुत बच्चा ये लिख देता है, यही गड़बड़ करता है, temperature must always be in kelvin. ये तुमने जो टेम्परेचर पुट किया किसमें, डिग्री सेल्सियस में, किसमें होना चाहिए। बहुत बार मैं क्लास में करवाता हूं ना, सब बच्चा, बहुत बच्चा ये आंसर लाता है। कुछ बच्चा इंटेलिजेंट है जो कि हर बात मेरी ध्यान सुनता है, temperature must always be in kelvin. तो 27 नहीं, 27 प्लस 273 यानी 300, और इसमें भी 273 जोड़ोगे यानी ये 300 और ये 310, रेशियो 30 बटा इकतीस, ये आंसर हुआ है कि नहीं।
तो ये KTG थ्योरी बढ़िया से आप याद कर लेंगे और इसके न्यूमेरिकल्स को देखोगे, कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर रखोगे। तो ठीक है बच्चे, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।